गुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. तेरी पूजा याद रहे, तेरी इबादत याद रहे, बख्श लो माता जी, बख्श लो माता जी। साध संगत जी, सतगुरु निरंकार दातार से हर समय अपनी गलतियों की माफ़ी मांगते हैं। हमसे भूलें कितनी हो जाती हैं ये तो सतगुरु निरंकार दातार को ही पता है। हम गलतियों के पुतले हैं। सतगुरु के चरणों में हाथ जोड़कर यही आशीर्वाद मांगते हैं, दातार सच्चे पातशाह हम गलतियां ना करें, हम आप जी के बताए हुए रास्ते पर चलते चले जाएं। मानव की सेवा ही तन्हा भगवान की सच्ची सेवा है। कहते हैं कि जिसने इस भगवान की बनाई हुई रचना, इस संसार को खुश कर लिया, इनका आदर सत्कार कर लिया, समझो सतगुरु निरंकार दातार का आदर सत्कार हो गया, इनकी पूजा हो गई। ऐसे ही दासी भाव आप जी के चरणों में शेयर करने जा रही है, आप जी परवान करना। साध संगत जी, ये कहानी में बताया गया है कि पुराने ज़माने की बात है। एक व्यक्ति पूजा करने बैठा, तभी उसे ख्याल आया कि प्रसाद तो है ही नहीं। उसने अपने बेटे को बुलाकर केले लाने को कहा। वह आज्ञाकारी लड़का था, भागता हुआ बाजार गया। वहां उसने केले खरीदे। जब वह घर वापस आ रहा था तो उसके पीछे एक लड़का दौड़ने लगा। जब उसने उस लड़के से अपने पीछे दौड़ने का कारण पूछा तो उस लड़के ने बताया कि वह भूखा है। उसके पीछे एक बुजुर्ग माता भी आ रही थी। वह उस भूखे बच्चे की माँ थी, वह भी भूखी थी। जब इस लड़के ने माँ बेटे को भूख से तड़पते देखा तो सोचा कि इन केलों को घर ले जाने की बजाय इन भूखे माँ बेटों को खिला देता हूँ, इनको खिला देना ही अच्छा रहेगा। उसने वे केले भूखे माँ बेटे को दिए और फिर पानी लाकर उन्हें पिलाया। माँ व बेटे की भूख शांत हो गई। उन्होंने उस लड़के के प्रति धन्यवाद प्रकट किया, लेकिन वह लड़का खाली हाथ घर लौटते हुए डर रहा था। उसे लग रहा था कि उसके पिताजी नाराज होंगे। उसने भगवान का प्रसाद उन लोगों को खिलाकर उनकी पूजा निष्फल कर दी है। पहले उसने सोचा कि घर ना जाकर कहीं और चला जाऊं। फिर उसे ख्याल आया कि मेरे घर के लोग परेशान हो जाएंगे, चिंतित हो जाएंगे। वह यह सोचकर अपने घर चला गया।
घर जाकर देखा कि उसके पिताजी उसका इंतजार कर रहे हैं। उसने घर पहुंचते ही अपने पिताजी से कहा, पिताजी मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई है। पिता ने कहा, क्या हुआ? उसने कहा, पिताजी मैंने भगवान के लिए जो केले खरीदे थे वह दो गरीब माँ बेटे को खिला दिए। मैं क्या करता, उन्हें भूखा देख मुझसे रहा नहीं गया। मुझे पता है भगवान आपसे और मुझसे बहुत नाराज होंगे। इस पर पिताजी ने मुस्कुराते हुए अपने लड़के बेटे से कहा, बेटा तुम बेकार में ही डर रहे हो। गरीबों को खाना देने से अच्छी और पूजा, अच्छी पूजा और क्या होगी। भगवान इस पर और खुश होंगे। तुमने मेरी पूजा सफल कर दी है। मैं ईश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मुझे तुम्हारे जैसा बेटा दिया है। यह कहकर पिता ने अपने बेटे को गले से लगा लिया। निष्काम सेवा ही सबसे उत्तम सेवा होती है। हिंदी में सेवा को सेवा कहा जाता है, लेकिन इंग्लिश में सेवा को सर्विस कहा जाता है। जिसका ये जो सर्विस है, ये लोग अपने गृहस्थ धर्म, धर्म को, गृहस्थ जीवन को चलाने के लिए, धन कमाने के लिए भी करते हैं। जब हम धन कमाने के उद्देश्य से किसी गवर्नमेंट या प्राइवेट प्रतिष्ठान में कोई काम करते हैं तो इसे नौकरी, जीविका कमाने का साधन या सर्विस कहते हैं। काम बड़े ऑफिसर से लेकर एक मजदूर तक किसी का भी हो सकता है। इस प्रकार की सेवा में कुछ रुकावटें होती हैं जिसके चलते हम उस सीमा में रहना पड़ता है। अगर हम ऐसा नहीं करते तो हमारी रोजी रोटी बंद हो जाती है। इस डर से हमें समय पर अपने काम पर भी जाना पड़ता है। हम अपने ऑफिसर की इच्छा के विरुद्ध कोई काम नहीं कर पाते। इस प्रकार की सेवा जरूरी है, परंतु इसमें हमारा स्वार्थ छिपा होता है कि हमने अपने गृहस्थ जीवन को चलाने के लिए धन कमाना है। लेकिन कहते हैं कि निष्काम सेवा सतगुरु के दरबार पर जाकर होती है। हर रोज माँ बाप, गुरु और सभी बुजुर्गों की सेवा करने वाले और उन्हें नमस्कार करने वालों की चार चीजें बढ़ती हैं: आयु, विद्या, यश और बल। मानव जीवन में सेवा का कितना महत्वपूर्ण स्थान है। तभी तो श्रवण कुमार ने अपने माता पिता को कावड़ में बिठाकर तीर्थ स्थान कराने का बीड़ा उठाया और संसार में वह अमर हो गया।
इतिहास इस प्रकार के एग्जाम्पल से भरा हुआ है। शबरी माता, हनुमान जी, लक्ष्मण जी, भरत जी, जटायु जी आदि ऐसे ही सेवकों के नाम हैं जिन्होंने केवल अपनी सेवा के बल पर अपने आराध्य देव भगवान श्री राम जी को खुश करके अपना जीवन सुधार लिया और लोक सुखी और परलोक सुहेला कर लिया। सेवा तन, मन, धन, कर्म और वचन से होनी चाहिए। इसमें अहंकार अर्थात कर्तापन का भाव नहीं होना चाहिए। अहंकार भाव से की गई सेवा से पवित्रता खत्म हो जाती है। कर्तापन के भाव से किए गए सेवा कार्य अभिमान ही बढ़ाते हैं। जिस प्रकार उसर में बोए जाने वाले बीज का फल बोने वाले किसान को नहीं मिल पाता है, उसी प्रकार कर्तापन के भाव से किए गए सेवा कार्य अनुकूल परिणाम देने वाले नहीं होते। इसलिए निस्वार्थ निष्काम भाव से कर्म और वचन को एक करके की गई सेवा ही उपयुक्त फल देने वाली होती है। गीता में भगवान श्री कृष्ण जी ने अर्जुन को परम प्रिय भगत होने के कारण उसे यही उपदेश दिया कि वास्तव में कर्म फल की इच्छा से की गई सेवा का फल पूर्ण नहीं होता और वांछित फल नहीं मिलता। संत गंगादास जी ने भी निष्काम निष्काम सेवा की प्रशंसा इस प्रकार की है। तजे मान हंकार करे, तन मन धन सेवा, भवसागर से पार करे, पल भर से खेवा। अर्थात अभिमान और अहंकार को छोड़कर तन मन धन वचन और कर्म से किया गया सेवा कार्य नाव की तरह पल भर में भवसागर से पार कर देता है। सेवा में भाव की प्रधानता होती है, साधन की नहीं, क्योंकि परमात्मा भाव के भूखे होते हैं। वे सेवक की योग्यता या गुणवत्ता पर ध्यान नहीं देते। तभी तो उन्होंने शबरी के झूठे बेर भी तहे दिल से स्वीकार किए। प्रभु की भगत वत्सलता के बारे में कहा गया कि दुर्योधन घर मेवा त्यागे, साग विदुर फल खा, साग विदुर घर खायो। दुर्योधन के घर का मेवा भगवान जी ने छोड़ दिया और विदुर जी के घर का साग खा लिया, क्योंकि विदुर जी के मन में सच्चा भाव था कि मैंने अपने प्रभु परमात्मा को अपने घर में बुलाना है। लेकिन दुर्योधन के घर में मेवा होते हुए भी उसके मन में अहंकार था कि मैं भगवान को मेवा खिला रहा हूँ, कर्तापन का भाव था। इसलिए फल प्राप्ति की भावना से रहित सेवा ही सबसे उत्तम सेवा है। इससे बढ़कर संसार में सब श्रेष्ठ कोई दूसरा काम नहीं है। इस काम में सतगुरु का ध्यान और सिमरन भी जरूरी है। इससे सेवक अभिमान से बचा रहता है, क्योंकि सतगुरु हमेशा भक्तों, अपने भक्तों के अंग संग होता है और और उनके भले की कामना करता है। तभी तो किसी संत ने कहा है, गुरु वचनों पर फूल चढ़ाना सच्ची गुरु की पूजा है। इस जगह अंदर इससे सुंदर कर्म न कोई दूजा है। सेवा भावना के प्रचार प्रसार के लिए ही आज nirankari mission blood donation camp और नेत्रदान, सामूहिक विवाह, बाढ़, भूकंप आदि प्राकृतिक मुसीबतों के समय आर्थिक और भौतिक दान जैसे सामाजिक दायित्वों का निर्वाह सफलतापूर्वक संचालन कर रहा है। जो भी निरंकारी संत महापुरुष भाई या बहन इन सामाजिक दायित्वों में भाग लेते हैं, वे बिल्कुल निस्वार्थ भाव से अपने भले बुरे का ख्याल छोड़कर अपनी शक्ति के अनुसार योगदान देते हैं। सेवा करते समय संत अपनी भलाई या बुराई का विचार नहीं करते और ना ही दूसरों के द्वारा उनके भले या बुरे की प्रत्युत्तर की कोई इंतजार होती है, बल्कि अपना नुकसान उठाकर भी सेवा का काम करते जाते हैं। आज nirankari mission के सेवादार भाई बहन अपने स्वार्थ भाव को छोड़कर सतगुरु की अगुवाई में मिशन में चार चांद लगाने के लिए प्रयत्नशील हैं। सतगुरु माता जी के आध्यात्मिक प्रशासन में बल और दबाव का कोई प्रयोग नहीं होता, मात्र प्यार और विनम्रता के द्वारा इनका सारा काम हो जाता है। इनकी वाणी की मिठास अपने आप में एक मिसाल है, एग्जाम्पल है, उदाहरण है। जब भी किसी संत महात्मा से कोई काम लेना या कराना होता है तो महात्मा यही कहते हैं कि महापुरुषों ऐसा करें, बड़ी कृपा होगी। इस विनम्रता के कारण किसी को भी उनकी बात मान लेनी पड़ती है। इससे यही स्पष्ट है कि निष्काम सेवा ही वह काम है जो हमेशा भक्ति का मेवा प्रदान करता है, बल्कि अभिमान तो हमेशा डुबोने का ही कारण बनता है। इसलिए हम सतगुरु के चरणों में यही अरदास करते हैं कि सच्चे पातशाह हम विनम्र भाव से हर एक संत महात्मा का आदर सत्कार करते चले जाएं। सारा संसार जो है ये हमारा परिवार है। वसुधैव कुटुम्बकम की भावना हमारे मन में रहे और हम हर एक का आदर सत्कार करते चले जाएं, चाहे वो संसारी है या निरंकारी है। हर घट में, में हर घट में इस परमपिता परमात्मा की ज्योति है। हम हर एक ज्योति का आदर करें। ये शरीरों को नमस्कार नहीं होती, ये नमस्कार तो इस घट में जो ज्योति है, इस आत्मा को नमस्कार होती है। हम हर पल सतगुरु से यही अरदास करें कि हे दातार सच्चे पातशाह, जो जो भी आप जी की सिखलाइयाँ हमें मिल रही हैं, इन सिखलाइयों को हम पूर्ण रूप से कर्म रूप में ढालते हुए अपना लोक सुखी परलोक सुहेला करें और औरों को भी प्रेरणा देकर इन बातों को बताएं ताकि उनका भी जीवन सुखी हो जाए।
साध संगत जी, ये विचार करते हुए बहुत सी भूलें हुई होंगी, उन भूलों के लिए आप जी क्षमा कर देना। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.